India news मैं हूं कविता सिंह। हमारे चुनावी शो vote yatra में आपका स्वागत है। आज से आप अपना पसंदीदा शो vote yatra रात 10 बजे से देखेंगे। vote yatra में आज हम आपको bihar के भागलपुर का सियासी मूड बताने वाले हैं। भागलपुर नाम भगतपुरम से बना है, जिसका मतलब होता है अच्छा भाग्य। लेकिन मोदी राज और नीतीश राज में भागलपुर का भाग्य कितना बदल पाया है? भागलपुर में ठप हो चुके सिल्क कारखाने दोबारा सांस ले पाए हैं या फिर नहीं ले पाए हैं? और 2019 में भागलपुर की जनता किस पर आंख मूंद कर भरोसा करती नजर आ रही है? आज हम इन्हीं सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश कर रहे हैं। तो शुरू करते हैं vote yatra.
दुनिया के सबसे पुराने शहरों में शुमार भागलपुर, ज्ञान और विज्ञान की भूमि रहा शहर, दुनिया भर में मशहूर रही सिल्क सिटी भागलपुर। भागलपुर में हमने अपनी vote yatra शुरू की विक्रमशिला विश्वविद्यालय कैंपस से।
vote yatra की टीम अब आ पहुंची है भागलपुर और इस वक्त हम मौजूद हैं विक्रमशिला में। ये खंडहर इस बात की तस्दीक करते हैं कि एक दौर था जब ये शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र हुआ करता था। दरअसल 8वीं शताब्दी में पाल वंश के धर्मपाल ने इसकी स्थापना की। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी में दूर दराज से यहां पढ़ाने के लिए और यहां पढ़ने के लिए शिक्षक और स्टूडेंट्स दोनों आया करते थे।
अब उस गौरवशाली इतिहास के सिर्फ निशान बचे हैं। ये निशान बताते हैं कि हमारा अतीत कितना समृद्ध और महान था। नकल और टॉपर घोटाले की वजह से बदनाम आज के bihar की शिक्षा व्यवस्था कभी दुनिया भर में प्रसिद्ध हुआ करती थी, लेकिन अब वो इसी इमारत की तरह खंडहर हो चुकी है। लेकिन इस सुनहरे अतीत के निशानों को देखने भी अब ज्यादा लोग नहीं आते। कैंपस में हमें स्कूली छात्रों का एक दल मिला जो टूर पर आया था। हमने छात्रों से जाना कि यहां पर्यटकों के कम आने की क्या वजह हो सकती है।
आप लोग आए, जिस सड़क से यहां पर पहुंचे वो सड़क कैसी थी?
यह सड़क इसकी हाल कुछ खराब थी।
तो आपको क्या लगता है अगर सड़क बहुत अच्छा बना है तो और पर्यटक आएंगे? और पर्यटक आएंगे तो फिर क्या होगा? रोजगार बढ़ेगा। छोटे बच्चे भी समझ सकते हैं इस बात को। अगर यहाँ पर सुख और सुविधाएं वो बढ़ा दी गई तो पर्यटक दूर दराज के इलाके से यहाँ पर पहुंच सकते हैं बड़ी तादाद में, रोजगार इस इलाके में मुहैया कराया जा सकता है।
जो बात इन बच्चों को समझ आ रही है शायद वो नेता नहीं समझ पा रहे। छात्रों में जानने की असीम इच्छा होती है, इसीलिए हमारे संवाददाता शिवपूजन झा भी उन्हें कुछ टिप्स देने लगे।
Betty bought a butter. The butter was bitter. So she bought another butter to make the bitter butter better.
हम अपनी vote yatra को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको पीएम मोदी का वो बयान सुनाते हैं जो उन्होंने bihar विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान bihar की धरती से ही दिया था।
अब दिल्ली bihar के साथ है। अब दिल्ली bihar का भाग्य बदलने के लिए आपकी सेवा में तैनात है। और इसलिए मेरे भाइयों बहनों, आज मैं आपके पास आया हूं bihar के जीवन को बदलने के लिए, एक अच्छी सरकार चुनने के लिए।
दिल्ली की सत्ता में बैठी बीजेपी अब bihar की सरकार में भी साथ है। आज हम जानेंगे कि मोदी और नीतीश राज में भागलपुर ने तरक्की की कितनी सीढ़ियां चढ़ी। विक्रमशिला के बाद हमारी vote yatra आगे बढ़ी। रास्ते में मिर्च के खेतों में हमें कुछ महिलाएं मिर्च तोड़ती हुए नजर आईं। स्कूली ड्रेस में ये बच्ची शायद सीधे स्कूल से अपनी मां का हाथ बटाने चली आई है। हम थोड़ा और आगे बढ़े। सड़क पर गोद में बच्चा लिए ये महिला दिखी। मुफलिसी में पैरों में चप्पल तक नहीं है। पीछे पीछे बच्चे भी नंगे पैर दौड़ रहे हैं। ये तस्वीरें देखते हुए हम पान के खेतों में पहुंचे। पान की बेल इन डंडों की मदद से ऊपर तक बढ़ती है। जिस पान का स्वाद आप दिल्ली, मुंबई जैसे शहरों में बड़े शौक से लेते हैं, उस पान की खेती बड़ी ही मेहनत का काम है। हमने पान उगाने वाले रामप्रकाश से जाना कि उनकी मेहनत रंग ला रही है या नहीं।
ये खेती करने में आपको मुनाफा हो रहा है, घाटा हो रहा है?
घाटा हो रहा है। लिए हैं लोन सरकार से 50,000, उसका 1 लाख बना दिया। यही परसों जो 8 तारीख को लोकसभा
तो मोदी सरकार जो बार बार कह रही है इतना कि किसानों के लिए सब्सिडी दे रहे हैं, एमएसपी बढ़ा रहे हैं, उससे कुछ फायदा आपको नहीं हो रहा है?
कोई फायदा नहीं हो रहा है सर। अब बताइए ना, कोई फायदा नहीं हो रहा है।
तो क्या दिक्कत आ रही है आप लोग को? क्या
दिक्कत का है, जो बिक्री है ना डाउन चल रहा है, खर्चा अधिक हो गया है। मैंने
ये 100 पत्ता आप बेचते हैं तो कितना पैसा मिलता होगा?
5 रुपया मिलता है।
5 रुपए, यानी कि 5 पैसे का मतलब कितना पैसा पड़ता?
5 रुपया में 100
5 रुपए में 100 पत्ती आप बेचते हैं।
बेचते हैं।
5 रुपए में 100 पत्तियां बेचकर कोई क्या खाएगा और क्या बचाएगा। हमारे देश में प्रतिदिन औसतन 10 किसान मौत को गले लगा रहे हैं। एनसीआरबी के 2016 के आंकड़ों के मुताबिक किसानों की खुदकुशी के मामले 40% बढ़े हैं। किसानों का हाल जानने के बाद हम आगे बढ़े। सड़क के दोनों तरफ फूस की बनी झोपड़ियां दिखाई दे रही थीं। बिजली के खंभे भी गड़े हुए हैं, लेकिन उन पर बिजली के तार नहीं लगे हैं। हम आगे बढ़ते रहे। रास्ते में बाढ़ की वजह से पलायन करते हुए लोग दिखाई दिए। भागलपुर इन दिनों बाढ़ की चपेट में है। निचले इलाकों में पानी भर चुका है। लोग जहां तहां फंसे हुए नजर आए।
पन्नूचक इलाके में हमें ये नाव दिखी। इस नाव के जरिए लोग सुरक्षित स्थानों तक पहुंच रहे हैं। लोगों के पास न लाइफ जैकेट है और न ही सेफ्टी का इंतजाम है। अपनी क्षमता से भी ज्यादा लोगों को ये नाव ढो रही है। यहां न एनडीआरएफ दिखी और न ही एसडीआरएफ। रेस्क्यू ऑपरेशन की पूरी जिम्मेदारी पीड़ितों पर ही है। इन बकरियों को भी इसी नाव से लाया गया। हमने इन लोगों से जाना कि बाढ़ में गुजर बसर कैसे हो रहा है।
उधर कैसा पानी आया है?
खूब खूब ज्यादा पूरा पानी।
तो क्या कर रहे हैं आप लोग का? तो घर वर भी उधर था,
सब टप्पे करता है।
डूब गया घर द्वार, अभी घर द्वार डूब गया है। बकरी तकरी नहीं देख रहे हैं, वहाँ उस पार कर रहे हैं हम लोग।
अच्छा, सब चीज को यही नाव पर आप लोग उधर से ले।
हाँ, इसी नाव से लाते हैं, यही मोहनी है, इसी नाव से सबको लाते हैं। देखे।
प्रशासन के तरफ से कुछ किया गया है इंतजाम?
कुछ नहीं, कुछ नहीं, यहाँ कोई राहत नहीं, कोई राहत नहीं।
सबने एक ही सुर में कहा कि प्रशासन कोई मदद नहीं कर रहा। ये सारे लोग सड़कों पर रह रहे हैं। ये कहानी सिर्फ इसी साल की नहीं है, बल्कि साल दर साल यहां यही होता है। बाढ़ की त्रासदी देखने के बाद हम भागलपुर के घोघा इलाके पहुंचे। यहां हाट लगा हुआ था। स्थानीय लोग अपने अपने प्रोडक्ट्स सड़क किनारे बेच रहे थे। कोई गुड़ और मैदे से बनी गुड़झिलिया बेच रहा था तो कोई कतरनी चावल। हमने दुकानदारों से पूछा कि उनके दिन कैसे गुजर रहे।
अच्छे दिन आए,
हाँ ठीक है, समय ठीक है, बहुत दिन अच्छे है,
अच्छा समय चल रहा है, कोई दिक्कत महसूस कर रहे हैं?
कोई दिक्कत नहीं।
लालू प्रसाद यादव जेल में चले गए, आपको लगता है कि पार्टी थोड़ा मुश्किल में पड़ेगा?
ना ना, वो सब कुछ नहीं, बढ़िया रहेगा।
पार्टी उसके लिए भी बढ़िया रहेगा।
घोघा निवासियों की राय जानने के बाद भागलपुर शहर की तरफ हम बढ़ चले। हम शहर के अंदर महाराणा प्रताप चौक पहुंचे। हाथ में तलवार लिए महाराणा प्रताप चेतक पर खड़े हैं, लेकिन पूरा चौक गंदगी से पटा पड़ा है। आगे हम सिल्क मिल पहुंचे। एक वक्त था जब भागलपुर सिल्क उत्पादन के लिए जाना जाता था, लेकिन अब सिल्क की चमक फीकी पड़ चुकी है। इस इमारत में bihar सरकार ने सिल्क मिल खोली थी ताकि सिल्क को बढ़ावा मिल सके, लेकिन ये इमारत सिल्क उद्योग की जर्जरता बयां करती है। भागलपुर के सिल्क उद्योग की अब यही हकीकत है। शहर में आगे हम मशहूर घुमनी मुड़ी की दुकान पर पहुंचे। चाय और पकोड़े जैसे शब्द जब देश की राजनीति में सबसे अहम हो जाएं, तो इस पेशे में लगे लोगों की सियासी राय भी बेहद अहम हो जाती है। हमने दुकानदारों से सियासी चर्चा की।
क्या क्या चीज डालते हैं जो इसको स्पेशल बनाता है?
मसाला मिर्ची का बनता है ना, प्याज आदि लहसुन सब आइटम मिला के बना के।
हाँ, सब आइटम मिला करके बनाते हैं।
हाँ
इसको एक रोजगार के रूप में देखते हैं, अच्छा रोजगार है ये।
हाँ, रोजगार तो अच्छा है।
जैसे कहा गया था कि पकौड़ा तलना भी एक रोजगार है, तो पकौड़ा तो आप तल रहे हैं,
<laughs> रोजगार बढ़िया है, ये सब में कोई खराबी नहीं है, खाने में बढ़िया लगेगा।
खाने में बढ़िया लगता है, इसलिए बड़े चाव से लोग खाते हैं। अच्छा, थोड़ा सा और चर्चा करना चाहते हैं। लालू जी तो जेल चले गए, आपको लगता है उनका जो लड़का है तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव, वो पार्टी को आगे बढ़ा पाएगा?
अब ये हम कैसे बता सकते हैं,
नहीं, आपको क्या लग रहा है कि लालू जी के जेल जाने से पार्टी पे कोई फर्क पड़ेगा, कोई असर पड़ेगा?
कुछ ना कुछ ना पड़ना चाहिए।
बहुत फर्क है जी,
rahul gandhi अब जो है मानसरोवर की यात्रा कर रहे हैं, मंदिर मंदिर जा रहे हैं, आपको लग रहा है उससे कुछ फर्क पड़ेगा?
फर्क तो है, काफी फर्क पड़ रहे हैं। rahul gandhi तो देखते हैं कि अक्सर मंदिर वगैरह मस्जिद वगैरह सबसे कांटेक्ट रखते हैं जी। इस पे तो ये तो नेता लोग के ऊपर प्रभाव तो जरूर पड़ेंगे।
नीतीश ने जब लालू का साथ छोड़कर बीजेपी का दामन थामा तो कहा गया कि bihar के विकास की ट्रेन में डबल इंजन लग गया है। हमने घूमनी मुड़ी का स्वाद ले रहे लोगों से जाना कि विकास का इंजन किस ओर जा रहा है।
अगर जो एक होता है, अगर जो दोनों में से कोई, तो विकास होता था, लेकिन दोनों है तो विकास नहीं हो सकता है।
अच्छा, डबल इंजन यानी कि लग रहा है एक इंजन पूरब में जा रहा है तो दूसरा पश्चिम में।
पश्चिम में जा रहा है, हाँ यही है।
यानी डबल इंजन की सरकार के बावजूद शहर को जो मिलना चाहिए था वो अब तक नहीं मिला है। इसके बाद हम शहर में और आगे बढ़े। भागलपुर शहर स्मार्ट सिटी की लिस्ट में शामिल है, लेकिन यहां सड़कें टूटी फूटी हैं, चारों ओर गंदगी पसरी है। स्मार्टनेस यहां दूर दूर तक नजर नहीं आती। यूं ही शहर को देखते हुए हम मिठाई की मशहूर दुकान पर पहुंचे, जहां जलेबियां तली जा रही थीं। हमने दुकानदार से जाना कि डबल इंजन की सरकार में शहर कितना स्मार्ट हुआ।
सिर्फ डिक्लेरेशन है सर, कोई स्मार्टनेस नहीं है सिटी में। रोज रोज गाछ गिर ही रहे हैं, पुराने गाछ, रोज हादसा हो ही रहा है।
परेशानी क्या क्या है इस शहर में? रोज हादसा हो रहा है। अब bihar में डबल इंजन की सरकार है, nitish kumar राजद के साथ कुछ दिन के लिए गए थे, अब फिर वापस आ गए हैं भाजपा के साथ। डबल इंजन की सरकार को आप देख पा रहे हैं कि विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है?
इंजन की सरकार होने से सब ट्रैक पर नहीं है ना।
स्थानीय लोगों का सियासी मूड जानने के बाद सुल्तानगंज के लिए हम निकल पड़े। सुल्तानगंज पहुंचते ही हमारा स्वागत इस जलभराव से हुआ। बाजार में घुटनों तक पानी भरा हुआ था। सुल्तानगंज एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। हजारों लोग यहां प्रतिदिन गंगा स्नान के लिए आते हैं। सावन में यहां गंगा से जल भरकर कांवड़िए 108 किलोमीटर पैदल चलकर झारखंड के देवघर पहुंचते हैं। लेकिन यहां तीर्थ यात्रियों के लिए न ही स्नान घाट हैं और न ही बाकी बुनियादी सुविधाएं। यहां गंगा उत्तर दिशा में बहती है। हमने अजगैवीनाथ मंदिर के महंत प्रेमानंद से जाना कि इलाके में विकास की गंगा की धार कैसी है।
विकास के नाम पर तो अभी जीरो तो खैर नहीं कह सकता हूं, लेकिन बहुत पीछे है। विकास के नाम पर बहुत पीछे है। और कई बार फंड वगैरह सुनने में आता है नेता लोगों के कि मैंने ये आया विकास करने के लिए आया, 21 करोड़ आ गया तो 1.25 करोड़ आ गया, ये घाट बनेगा वो घाट बनेगा। अभी तक तो मैंने कोई सुनवाई नहीं हुई है।
आस्था की इस नगरी को अगर हरिद्वार की तर्ज पर विकसित किया जाए तो यहाँ पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं। गंगा के दर्शनों के बाद हम वापस भागलपुर शहर की तरफ लौटे। हमारे संवाददाता शिवपूजन झा की परवरिश भी भागलपुर में हुई है। शहर में अंग्रेजों के बनाए चांपा नाला पुल को देख उनकी यादें भी ताजा हो गई।
इस शहर में प्रवेश करने के लिए एकमात्र यही पुल सहारा है जब आप मुंगेर की तरफ से आते हैं। यकीन मानिए कि इसकी बगल में जो दूसरा पुल आप देख रहे हैं, इसे मैं तब से बनता हुआ देख रहा हूं जब से मैंने होश संभाला है। अब तक ये पुल पूरा नहीं हो पाया। अंग्रेजों के जमाने में बने इस पुल पर ही लोग आवाजाही करते हैं।
पुल पर हमें स्थानीय बच्चे इस तरह खतरनाक स्टंट करते हुए भी नजर आए। शहर में हम थोड़ा और आगे बढ़े तो पावरलूम की आवाज कानों में पड़ी। कभी सिल्क नगरी रहे भागलपुर में सिल्क की साड़ियां और कपड़े बनाने का काम अब भी किसी तरह चल रहा है। हमने बुनकरों से जाना कि उनके धंधे की हालत कैसी है।
बहुत सारे वादे किए जाते हैं कि सिल्क उद्योग को बढ़ावा मिलेगा, क्या स्थिति है अभी?
अभी तो यहाँ का काम बहुत मंदा चल रहा है, लेकिन सरकार का वो ये हो जाए तो अच्छा होगा।
आप लोग को बिजली मिल जाती है?
बहुत कम बिजली मिलती है। हाँ,
थोड़ा सा हमारे दर्शकों को समझाएं, एक साड़ी बनाने में आपको कितना वक्त लगता है,
एक साड़ी तैयारी करने में 3-4 घंटा लगेगा।
कितनी कमाई होती है एक साड़ी बनाने में आपको कितनी? दुकानदार इसे कई हजार की बेचेंगे, इन्हें महज 100 रुपया मिलता है।
कांग्रेस जो है बहुत बढ़िया था। कांग्रेस जो है भागलपुर में बिजनेस बहुत अच्छा चला रहे थे, उनके अलावा कोई नहीं चलाया उतना बढ़िया।
उसके बाद से स्थिति खराब हो गई पूरे बुनकर।
वहाँ उसके बाद से।
दंगा हुआ था 89 में, बहुत भीषण दंगा हुआ था, उसमें बहुत सारे बुनकर जो है वो तबाह हो गए थे एक तरीके से। तब से लेकर के अब तक स्थिति में कुछ सुधार हुआ है या वैसी ही?
नहीं, अभी तक कोई सुधार नहीं हुआ। 89 का दंगे से हम लोग परेशान हैं।
हमने बुनकर बस्ती का हाल भी देखा। तंग गलियों में गंदगी पसरी है। आजादी के 71 सालों बाद भी यहां पक्की गली तक नहीं बन पाई है। बुनकरों की बस्ती के बाद हम शहर के दिल कहे जाने वाले खलीफा बाग चौक पर पहुंचे। इलाके के लोग इस बात से नाराज हैं कि स्मार्ट सिटी के वादे के बावजूद तस्वीर नहीं बदली है।
स्मार्ट सिटी का जो नारा है ये सिर्फ धोखा है। स्मार्ट सिटी कैसे बनेगा? ये बम्बई स्मार्ट सिटी बन रही है, बेंगलोर बन रही है, दिल्ली बन रही है, पटना बन रही है, भागलपुर बन रही है। और स्मार्ट सिटी का टारगेट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रखा है 1000 करोड़ रुपया। तो बम्बई को भी 1000 करोड़ रुपया और भागलपुर को भी 1000 करोड़ रुपया, कैसे स्मार्ट बनेगा ये?
हमने लोगों से यह भी पूछा कि क्या 2014 की तरह ही 2019 में भी मोदी लहर रहेगी।
मोदी जी तो कोई लहर ही नहीं है 2019 में। जिस तरह से आपने देखा 2014 में जो उनका ये था कि पेट्रोल के दाम कम होंगे, गैस के दाम कम होंगे, आप कोई भी चीज उठा के देख लीजिए, चाहे नौकरियां, युवा को तो नौकरी चाहिए। हम लोग खुद बेरोजगार बैठे हुए हैं, काम धंधा कर रहे हैं, दुकानदारी कर रहे हैं बैठ के, ताकि पढ़े लिखे आदमी है हम लोग, लेकिन नौकरियां ही नहीं है, क्या कर सकते हैं हम लोग। तो मोदी लहर तो 2019 में हमारे हिसाब से तो कोई उम्मीद नहीं है।
तो ये थी भागलपुर की सियासी राय। आइए आपको अब पिछले चुनाव के नतीजे भी बता देते हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव में भागलपुर से rjd के शैलेश कुमार ने जीत दर्ज की थी। 2015 के विधानसभा चुनाव में जिले की 6 सीटों में से rjd ने 2 सीटें जीत ली थी। jdu और कांग्रेस भी 2-2 सीट जीत गई, लेकिन बीजेपी अपना खाता भी नहीं खोल पाई थी। हमें पीएम मोदी का एक पुराना बयान याद आ गया, आप भी सुनिए।
भाइयों बहनों, मैं आपको वादा करता हूं, 5 साल के बाद 2019 में जब लोकसभा का चुनाव आएगा, मैं फिर से आपके पास वोट मांगने के लिए आऊंगा। और जब 2019 में आऊंगा तो दिल्ली में मेरी सरकार ने क्या काम किया है, पाई पाई का हिसाब दूंगा, पल पल का हिसाब दूंगा।
1 सितंबर 2015 को प्रधानमंत्री मोदी ने भागलपुर की जनता से यह वादा किया था और अब 2019 में पाई पाई का हिसाब भी देना पड़ेगा। भागलपुर से शिव पूजन झा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया न्यूज।